नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश आपका स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल LIC Insure में। क्या पति पत्नी का बीमा एक साथ हो सकता है? आज के वीडियो का हमारा यही टॉपिक है कि पति पत्नी का बीमा एक साथ क्यों नहीं हो सकता। तो दोस्तों मैं कहता हूं ये हो सकता है LIC jeevan sathi package plan में। तो इसे स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात है दोस्तों, अगर आपको एक ऐसा जीवन प्लान मिले जिसमें आप और आपके जीवन साथी दोनों ही इस एक प्लान से सुरक्षित रहे और उसका लाभ पा सके, तो ऐसा कौन नहीं चाहता। अगर हम देखें तो अक्सर परिवार में अगर पति का इन्शुरन्स पॉलिसी होता है तो पत्नी का नहीं होता है। वो क्यों नहीं होता है? पति हमेशा यही सोचता है कि अगर मेरा न रहने पर पत्नी अपने पॉलिसी का प्रीमियम किस तरह भरेगी, इसलिए लोग अक्सर करके पत्नी का इन्शुरन्स पॉलिसी नहीं लेते हैं। लेकिन अब आप सभी अपने इन्शुरन्स पॉलिसी के साथ साथ अपने जीवन साथी का भी इन्शुरन्स पॉलिसी ले सकते हैं। तो कैसे ले सकते हैं इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ बात करेंगे जीवन लक्ष्य प्लान नंबर 933 के बारे में, जिसमें काफी सारे बेनिफिट्स अवेलेबल हैं। इस प्लान में काफी सारी विशेषताएं हैं जो काफी अच्छा रिटर्न्स भी देती हैं और साथ-साथ में अच्छा सिक्योरिटी भी फैमिली को देती है। मतलब फैमिली प्रोटेक्शन प्लान भी आप इसे कह सकते हैं। दोस्तों अगर यहां मैं बात करूं तो आप अगर हस्बैंड हैं, अपने नाम पे सम एश्योर्ड 5 लाख की पॉलिसी ले रहे हैं, तो उसी समय अपनी वाइफ के नाम पे भी ये सम एश्योर्ड 5 लाख की पॉलिसी आप ले सकते हैं। इसमें होगा ये कि मैच्योरिटी के टाइम पर दोनों पति पत्नी को मैच्योरिटी बेनिफिट मिलेगा। सपोज हस्बैंड को 5 लाख सम एश्योर्ड का मैच्योरिटी बेनिफिट मिलता है 13.5 लाख रुपया, तो उसी समय वाइफ को भी मैच्योरिटी बेनिफिट अमाउंट मिलेगा 13.5 लाख रुपया। मतलब टोटल मिला के 27 लाख के आसपास का मैच्योरिटी बेनिफिट वन टाइम मिलता है। अगर किसी कारणवश हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उस समय जो भी बेनिफिट्स रहेंगे वो यहाँ पे वाइफ को दे दिए जाएंगे। मतलब हस्बैंड के न रहने पर उसे उसके प्रीमियम भरने की टेंशन न होगी, वो उस प्रीमियम से उस जो बेनिफिट रहेगा उससे उसका प्रीमियम वो भर सकती है। लेकिन अगर किसी कारणवश वाइफ की डेथ हो जाती है तो वही बेनिफिट, डेथ बेनिफिट यहां पर हस्बैंड को दे दिया जाएगा, मतलब उससे भी वो उसका प्रीमियम भर सकता है। तो दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे कि वो बेनिफिट्स क्या है, क्या उसकी विशेषता है प्लान की, तो आगे हम इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। लेकिन उससे पहले हम इस प्लान की जो प्लान लेने की विशेषता है, उसके रिक्वायरमेंट्स क्या है, उसके एलिजिबिलिटी क्या है, उसके बारे में बात करेंगे।
एलिजिबिलिटी कंडीशन फीचर्स की बात करूं तो यहां पर जो पॉलिसी लेने की मिनिमम एज एंट्री LIC ने रखी है वो 18 साल कंप्लीटेड होनी चाहिए और मैक्सिमम एज एंट्री यहां पर 50 वर्ष LIC ने रखी है, जो नियरेस्ट बर्थडे होना चाहिए। मिनिमम जो पॉलिसी टर्म है अगर यहां पे देखें तो 13 वर्ष है, मतलब 13 वर्ष से कम के लिए पॉलिसी आप नहीं ले सकते। मैक्सिमम पॉलिसी टर्म की बात करूं तो यहां पर जो पॉलिसी टर्म है वो 25 वर्ष है, मतलब 25 वर्ष की पॉलिसी के ऊपर आप नहीं ले सकते। मतलब 13 से लेकर 25 वर्ष के बीच में आप कोई भी एक टर्म सेलेक्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम पॉलिसी मैच्योरिटी एज में पैंसठ वर्ष नियरेस्ट बर्थडे होना चाहिए। अगर यहां पे एक एग्जांपल लेके देखते हैं, एक व्यक्ति जिसकी एज 50 वर्ष है तो यहां पर वो पॉलिसी सिर्फ 15 वर्ष के लिए टर्म ले सकता है। मतलब 50 वर्ष प्लस 15 वर्ष टोटल अगर करते हैं तो ये पैंसठ इयर्स मैच्योरिटी एज होती है। अब यहां पर जो 18 वर्ष का व्यक्ति है वह इस पॉलिसी को 13 से लेके 25 वर्ष के बीच में कोई भी एक टर्म को ले सकता है, क्योंकि 18 वर्ष प्लस जो पॉलिसी टर्म होगा जो उसने सेलेक्ट किया होगा वो उसकी मैच्योरिटी ईयर्स होगी। मतलब जो मैक्सिमम पॉलिसी मैच्योरिटी एज होगी वो पैंसठ वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। आगे अगर इसके मिनिमम बेसिक सम इंश्योर्ड की बात करें तो LIC ने इसमें मिनिमम 1 लाख का सम इंश्योर्ड रखा है। मैक्सिमम बेसिक सम इंश्योर्ड की यहां पर कोई भी सीमा निर्धारित नहीं की गई है। आप अपने इनकम के हिसाब से चाहे 10 लाख का सम इंश्योर्ड ले सकते हैं, चाहे 20 लाख का, और 1 करोड़ तक का भी सम इंश्योर्ड ले सकते हैं। वो आपके इनकम पे डिपेंड करता है। सम इंश्योर्ड इन मल्टीपल, आप सम इंश्योर्ड को 10,000 से मल्टीपल कर सकते हैं। सपोज बीमा धारक को यहां पर 1,20,000 की पॉलिसी चाहिए तो वो 10,000 को दो बार मल्टीपल करेगा, तब जाके उसकी जो सम इंश्योर्ड होगा वो 1,20,000 होगा। प्रीमियम पेइंग टर्म की बात करूं तो यहां पर LIC ने जो पॉलिसी टर्म दिया है उसमें से 3 वर्ष माइनस करने के लिए कहा है। मतलब जो पॉलिसी टर्म होगा उसमें से 3 वर्ष माइनस करने के बाद जो भी ईयर आएगा उतने साल आपको प्रीमियम भरना होगा। एग्जाम्पल लेके देखते हैं, एक व्यक्ति जिसने पॉलिसी टर्म चूज किया 25 वर्ष का, तो उसको 3 साल प्रीमियम न भरने के लिए छूट मिली है। मतलब 25 वर्ष में से 3 वर्ष माइनस करने के बाद उसे टोटल 22 साल ही प्रीमियम पे करना होगा। प्रीमियम पेइंग मोड की बात करें तो यहां पर LIC ने 4 मोड दिया है। पहला ईयरली, दूसरा हाफ ईयरली, तीसरा क्वार्टरली, चौथा है मंथली मोड, जो नैच मतलब डायरेक्ट आपके अकाउंट से डिडक्ट किया जाएगा। जो बीमा धारक रहेगा उसके अकाउंट से डिडक्ट किया जाएगा, या तो फिर जो उसके हेड ऑफ द फैमिली जिसने पॉलिसी करवाई है उसके अकाउंट से डायरेक्ट डिडक्ट किया जाएगा।
तो दोस्तों यहां तक था इसकी एलिजिबिलिटी एंड कंडीशंस के बारे में। अब हम बात करेंगे इसके मैच्योरिटी बेनिफिट के बारे में कि पॉलिसी मैच्योरिटी होने पर क्या बेनिफिट मिलता है। साथ साथ में बात करूंगा यहां पर वाइफ और हस्बैंड को अगर पॉलिसी दी जाएगी तो उसका कितना प्रीमियम आएगा। तो मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिया हुआ है, एज हस्बैंड की है 30 वर्ष और वाइफ की एज है 26 वर्ष। यहां पर सम इंश्योर्ड दोनों को मिला है 5-5 लाख रुपया और जो पॉलिसी का जो टर्म है वो 25 वर्ष सेलेक्ट किया हुआ है। जो प्रीमियम भरना है वो 22 साल ही प्रीमियम भरना है, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि 3 साल प्रीमियम नहीं भरना है। यहां पर एज एंट्री 30 साल और 26 साल में पॉलिसी स्टार्ट हो जाती है, मतलब हस्बैंड के 30 साल और वाइफ की 26 साल की एज में पॉलिसी स्टार्ट हो जाती है। तो हस्बैंड को फर्स्ट ईयर जो पहला प्रीमियम भरना है वो 21,820 सालाना प्रीमियम भरना है और दूसरे साल से लेके 22 साल तक लगातार 21,350 रुपया प्रीमियम भरना है। वहीं पे वाइफ को पहले साल इक्कीस हजार चार सौ छियासी रुपया प्रीमियम भरना है और दूसरे साल से 22 साल तक इक्कीस हजार चौबीस रुपया प्रीमियम भरना है। तो दोस्तों ये प्रीमियम हस्बैंड भी भर सकता है। तो दोस्तों यहां पर इन्होंने टोटल 22 साल प्रीमियम भरा और आगे के 3 साल प्रीमियम न भरने के लिए छूट मिल गई। तो 22 साल में टोटल हस्बैंड ने प्रीमियम भरा है चार लाख सत्तर हजार एक सौ सत्तर रुपया और वाइफ का जो प्रीमियम भरा हस्बैंड ने चार लाख बासठ हजार नौ सौ नब्बे रुपया सालाना प्रीमियम के हिसाब से। आप यहाँ पर monthly, quarterly, half yearly premium को कैलकुलेट भी कर सकते हैं, क्योंकि जैसे भी आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर प्रीमियम अमाउंट थोड़ा बढ़ जाता है। अब इसकी मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें तो एज ऑफ 55 में, मतलब हस्बैंड की एज में और वाइफ की एज में यहां पर जो मैच्योरिटी बेनिफिट मिलता है वो sum assured plus bonus plus final addition bonus मिलता है, जिसमें 5 लाख सम एश्योर्ड रहेगा, छह लाख बारह हजार पांच सौ रुपया बोनस रहेगा और फाइनल एडिशन बोनस रहेगा दो लाख पच्चीस हजार रुपया। मतलब टोटल जो अमाउंट मिलता है तेरह लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपया। ये हस्बैंड का मैच्योरिटी बेनिफिट है। अब बात करेंगे वाइफ के बेनिफिट की, तो वो भी लगभग सेम ही रहेगा, तेरह लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपया। अगर टो, अगर टोटल मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें हस्बैंड एंड वाइफ की, तो टोटल अमाउंट होता है छब्बीस लाख पचहत्तर हजार रुपया। तो दोस्तों आप यहां पर देख रहे हैं कि हस्बैंड और वाइफ की पॉलिसी लेने के बाद जो मैच्योरिटी अमाउंट मिलता है वो छब्बीस लाख पचहत्तर हजार रुपया मिल जा रहा है। दोस्तों अगर हम बात करें, अगर किसी कारणवश बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है, जो हस्बैंड है उसकी मृत्यु हो जाती है, तो यहां पर नॉमिनी को क्या दिया जाएगा? तो दोस्तों सबसे बड़ी सोचने की बात है कि क्या मिलेगा नॉमिनी को।
तो यहाँ पर अगर जो हस्बैंड है उसकी नेचुरल डेथ होती है, उम्र उसके 34 वर्ष में, मतलब 30 वर्ष की उम्र में पॉलिसी लिया और 34 वर्ष की उम्र में उसकी नेचुरल डेथ हो गई किसी बीमारी में, तो यहाँ पर नॉमिनी को जो बीमा राशि है उसका 10% उसके मृत्यु से लेके टोटल मैच्योरिटी तक हर साल वो 10% देगी, मतलब पचास हजार रुपया टोटल 21 वर्ष तक। मतलब वाइफ इस अमाउंट से अपने सालाना प्रीमियम भी भर सकता है। मतलब हस्बैंड को कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर जो भी मनी बैक मिल रहा है वाइफ को, जो भी उसका मतलब कंपनसेशन मिल रहा है, उससे वह अपना LIC का प्रीमियम भी भर सकती है। तो टोटल यहाँ पर उसे 21 वर्ष में दस लाख पचास हजार रुपया मिल गया। मैच्योरिटी पर भी जो अमाउंट मिलना था वो भी यहाँ पे LIC देगी। अब आप देखेंगे मैंने पहले बताया था कि मैच्योरिटी पे तेरह लाख सैंतीस हजार पांच सौ मिल रहा है, यहाँ पे तेरह लाख सत्तासी हजार पांच सौ मैंने बताया है। तो यहाँ पर तेरह लाख सैंतीस हजार के साथ में जो सम एश्योर्ड पांच लाख था उसका दस परसेंट भी ऐड किया गया है। अगर टोटल बेनिफिट की बात करें तो यहाँ पे जो उसकी वाइफ है उसको दस लाख पचास हजार प्लस तेरह लाख सत्तासी हजार के हिसाब से चौबीस लाख सैंतीस हजार पांच सौ का बेनिफिट दिया जा रहा है। तो उसके हस्बैंड को यहाँ पे उसे प्रीमियम भरने की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ तक था उसके हस्बैंड की मृत्यु की बात। अगर किसी कारणवश उसकी वाइफ की मृत्यु हो जाती है, नेचुरल डेथ हो जाता है उसके उम्र 30 वर्ष में, तो जो भी बेनिफिट वाइफ को मिलने वाला था वही सेम बेनिफिट यहाँ पर हस्बैंड को भी दिया जाएगा, मतलब sum assured ten percent of maturity benefit. फिर उसके बाद पचास हजार के हिसाब से वो भी अपना उस अमाउंट से अपने LIC का प्रीमियम भर सकता है। साथ में जो मैच्योरिटी बेनिफिट मिलने वाला था वो भी मिलेगा। टोटल मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें तो दस लाख पचास हजार प्लस तेरह लाख सत्तासी हजार पांच सौ टोटल अमाउंट होता है चौबीस लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपया। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अभी तक नेचुरल डेथ की बात की। अगर किसी कारणवश हस्बैंड की एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है उसके उम्र चौंतीस वर्ष की उम्र में, तो यहाँ पर जो भी एक्सीडेंटल बेनिफिट रहेगा पांच लाख रुपए जो सम इंश्योर्ड है वो इमीडिएटली वाइफ को दे दिया जाएगा और साथ में ten percent of sum insured वो एवरी ईयर दिया जाएगा। मतलब पचास हजार प्लस इक्कीस साल तक मिलता रहेगा, दस लाख पचास हजार रुपया मिलेगा और ऑन मैच्योरिटी पर जो अमाउंट रहेगा वो भी यहाँ पे दे दिया जाएगा। अगर इसके टोटल बेनिफिट की बात करें तो यहाँ पे वाइफ को पांच लाख जो एक्सीडेंटल बेनिफिट है वो, और जो मनी बैक मिला है दस लाख पचास हजार रुपया वो, और जो मैच्योरिटी अमाउंट मिलने वाला है तेरह लाख सत्तासी हजार पांच सौ रुपया वो मिला के टोटल उनतीस लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपया यहाँ पर नॉमिनी को दे दिया जाएगा। इसी तरह अगर वाइफ की एक्सीडेंटल डेथ होती है तो यहाँ पर भी हस्बैंड को उसी तरह का बेनिफिट दिया जाएगा, मतलब टोटल जो बेनिफिट मिलेगा उनतीस लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपया नॉमिनी को दे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था accidental death and maturity benefit के बारे में और नेचुरल डेथ के बारे में। धन्यवाद दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूले, जिससे मुझे काफी प्रोत्साहन मिलता है कि मैं और भी जानकारी आपके साथ में साझा करूं। दोस्तों अगर इंश्योरेंस से रिलेटेड आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे website W W W dot L I C insure dot in पर विजिट कर सकते हैं। अपने सवाल मुझे ईमेल भी कर सकते हैं L I C insure one at the rate Gmail dot com पर। साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन बटन के साथ में ऑल ऑप्शन पर क्लिक कर दे, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद दोस्तों।